congress विधायक Harish Chaudhary ने ठाकुर का कुआं कविता क्या पढ़ी, उसके बाद से Harish Chaudhary के बयान पर अलग अलग तरह के पलटवार हो रहे हैं। उद्योग मंत्री Rajyavardhan Singh Rathore ने सदन में अनुदान की मांगों पर जवाब देते हुए Harish Chaudhary की कविता पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि मोहब्बत की नेम प्लेट लगाते हैं और दुकान नफरत की चलाते हैं। आप भी सुनिए मंत्री Rajyavardhan Singh Rathore की कविता।
प्रश्न है सम्मान का, प्रश्न है सम्मान का। सम्मान किसका? आपके, हमारे पूर्वजों का। प्रश्न है सम्मान का, सम्मान है बलिदान का, बलिदान है जवान का। उन्होंने पूरी जवानी कुर्बान कर दी। सबसे बड़ी कुर्बानी होती है जवानी। प्रश्न है सम्मान का, सम्मान है बलिदान का, बलिदान है जवान का और जवान है हिंदुस्तान का। सभी योद्धा, सभी योद्धा हर जाति के होते हैं और पूजनीय होते हैं। हम योद्धाओं को अगर बांटने लग गए तो फिर यह देश कहां जाएगा? प्रश्न है सम्मान का, सम्मान है बलिदान का, बलिदान है जवान का, जवान है हिंदुस्तान का। किसी ने छोड़ी रियासत, किसी ने दी शहादत, तभी है बना मजबूत भारत। congress को है बांटने की आदत, congress को है बांटने की आदत, इनके सपने में नहीं एक भारत। congress को है बांटने की आदत, इनके सपने में नहीं एक भारत। बस मोहब्बत की नेम प्लेट लगाते हैं, मोहब्बत की नेम प्लेट लगाते हैं, पर दुकान नफरत की चलाते हैं। वो जो कविता यहां पढ़ी गई थी अध्यक्ष महोदय, उसके अंदर केवल जहर था, रोकना चाहिए था, रोका नहीं। बस मोहब्बत की नेम प्लेट लगाते हैं पर दुकान नफरत की चलाते हैं। बोर्ड मोहब्बत की दुकान का, सौदा नफरत के सामान का। इनको फर्क नहीं नुकसान का, क्योंकि नुकसान हिंदुस्तान का। ये आप और हम अपने बच्चों को, आगे वाली पीढ़ी को क्या शिक्षा दे रहे हैं? सभी जातियां योद्धाओं की, अध्यक्ष महोदय, सभी जातियां योद्धाओं की। योद्धाओं की कोई जाति नहीं होती, सभी पूजनीय होते हैं। और खासतौर से राणा महाराणा प्रताप, उनकी सेना में तो छत्तीस कौम ने उनको साथ दिया था। और मेरे साथी आज यहां पर नहीं है विपक्ष के, शायद हो सकता है टीवी पे देख रहे हो, उनके तो पूर्वजों ने महाराणा प्रताप के साथ अकबर की सेना के दांत खट्टे करे थे। वो भी ध्यान से सुने, ध्यान से सुने वो, क्योंकि उन्होंने राजस्थान को बांटने की बात करी थी। सभी जातियां योद्धाओं की, योद्धाओं थे महाराणा प्रताप के। सभी जातियां योद्धाओं की, योद्धा थे महाराणा प्रताप के। महाराणा प्रताप राजस्थान के और राजस्थान हिंदुस्तान का।